हेलो दोस्तों, मैं विनोद, मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ ppo स्टेटस यानी कि पेंशन पेमेंट स्टेटस की इंक्वायरी के बारे में। अगर आप एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में काम करते थे या काम करते हैं और आपका पीएफ कटता है और आप पेंशन के लिए एलिजिबल थे और आपके पास ppo आ गया है या आने वाला है, ये सारे चीज़ की जानकारी आप अपने इस वीडियो के ज़रिए जान सकते हैं कि आपका ppo का स्टेटस क्या है, यानी पेंशन पेमेंट ऑर्डर का स्टेटस क्या है। आपके घर में ppo आ गया है लेकिन आपके अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया है, तो आप इस वीडियो के ज़रिए जान सकते हैं। मैं आज आपको इस वीडियो के ज़रिए जनाऊंगा कि आपका ppo नंबर क्या है, ppo नंबर की इंक्वायरी कैसे करेंगे, आपके पास ppo का पेमेंट आया है कि नहीं आया है, ये इंक्वायरी आप जान सकते हैं, आपका पेंशन का स्टेटस क्या है, सारे चीज़ आप इस वीडियो के ज़रिए जान सकते हैं। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूँ। तो चलिए जानते हैं किस तरह से ppo का स्टेटस जानेंगे। आप सबसे पहले अपना गूगल का होम पेज खोल लीजिए। गूगल का होम पेज खोलने के बाद आपको टाइप करना है, गूगल का होम पेज में आप टाइप कीजिए, गूगल का होम पेज में आपको टाइप करना है Know Your Pension Status. क्या लिखना है? Know your pension status. Know your pension status type करने के बाद आप इस पर क्लिक कीजिए। देखिए इसके बाद ये सर्च करेगा Know Your Pension Status पर। आप यहाँ देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर know your pension status M I S E P F India dot gov dot in. आपको इस पर क्लिक करना है Know Your Pension Status पर क्लिक करते ही देखिएगा ये employees provident fund organisation, ministry of labour and employment, government of India का ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चला जाएगा, जहां कि आप अपने स्क्रीन पर पूरा देख सकते हैं। पूरा डिटेल्स यहाँ शो कर रहा है कि eevan Pramaan Enquiry, जिसको लाइफ सर्टिफिकेट बोलते हैं, know your PPO number, PPO enquiry and payment enquiry and know your pension status. ये सारे चीज़ का इंक्वायरी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं पीपीओ वन बाई वन की जीवन Payment Enquiry पर क्लिक करते ही आपके पास ये आ जाएगा जीवन आईडी। आपको जीवन आईडी को यहाँ पर क्लिक करना है, देखिए आएगा जीवन प्रमाण आईडी। आप यहाँ डाल के देख सकते हैं कि आपका जीवन प्रमाण पर आईडी क्या है। नो योर पी PPO में क्लिक कीजिए। करने के बाद देखिए आप ये दो तरह से सर्च कर सकते हैं आपका PPO नंबर, एक बैंक अकाउंट नंबर से सर्च कर सकते हैं और एक मेंबर्स आईडी नंबर। अगर आप बैंक में क्लिक करते हैं तो आपका बैंक नंबर दीजिएगा जो PPO में दिए थे, तो आपका PPO का डिटेल्स आ जाएगा। या मेंबर आईडी आपके पास है तो मेंबर आईडी दीजिए, मेंबर आईडी से भी आपके पास पूरा डिटेल्स आ जाएगा। फिर आपके देखिए एक है और है PPO Enquiry भी आप यहाँ से कर सकते हैं। आपको क्या करना है कि यहाँ से इशूड ऑफिस आपको करना है कि कौन सा ऑफिस से आप इशूड हुआ। देखिए यहाँ पर आप कहाँ पर रहते हैं, मतलब किस डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, किस स्टेट में रहते हैं, वहाँ का स्टेट का सारे चीज़ दिया हुआ। देखिए आप जहाँ रहते हैं जिस स्टेट या डिस्ट्रिक्ट में आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए। आप वहाँ चूज़ करने के बाद आपको यहाँ से क्लिक करना है। एग्जाम्पल का तौर से मैं एक रैंडमली ले रहा हूँ, मान के चलिए मैं अगरतला लिया पहला। उसका देखिए अगरतला का ऑफिस आईडी आ गया। फिर PPO नंबर डालिए, फिर उसके बाद जो आपका PPO नंबर है वो PPO नंबर आप यहाँ पर डाल देना है। यहाँ डालिए PPO नंबर। उसके बाद देखिए यहाँ पर दिखाता है आपका पेंशनर डेट ऑफ बर्थ, आपका आपका जो डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है D D M M Y Y. इस तरह यहाँ पर क्लिक कीजिए, देखिए कैलेंडर खुल जाएगा। यहाँ से कैलेंडर से आप अपना जिस साल में आप जन्म लिए थे वो ईयर चूज़ कर लीजिए। यहाँ देखिए ईयर दिया हुआ है, जो ईयर है आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं, पे जाइएगा मिल जाएगा। उदाहरण का तौर से मैं मान के चलिए कि एक मैं देता हूँ उन्नीस सौ सत्तर या कुछ इस तरह का देता हूँ, जस्ट देखने के लिए जनवरी डाल दिया, उसके बाद एक डेट डेट डाल दिया। तो ये डालने के बाद देखिए यहाँ पर आपका आ गया। उसके बाद ये कोड डालना पड़ेगा, जो ये कोड है ये कोड आप यहाँ पर डाल दीजिए। जो आपका कैप्चा कोड आएगा वो कैप्चा कोड को यहाँ डाल दीजिए, सेम टू सेम यहाँ टाइप कीजिएगा। वन प्रोसेस को फॉलो कीजिएगा, बहुत ही आसानी से आप सारे डिटेल्स आप, आपका PPO से रिलेटेड सारे चीज़ आप यहाँ देख सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहीं से सारे चीज़ की डिटेल्स मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ सबमिट कीजिएगा। सबमिट करने के बाद आपका देखिएगा जो PPO का डिटेल्स है, मतलब आपका कितना फंड भेजा गया है, कहाँ किस अकाउंट में भेजा गया है, क्या स्टेटस है, आपका पेंशन चालू हुआ है कि नहीं, सारे चीज़ का डिटेल्स यहाँ पर सबमिट करते ही आपके पास आ जाएगा। ये मैं रैंडमली डाला हूँ तो इसलिए सबमिट करने से कुछ नहीं दिखाया, रिकॉर्ड नॉट फाउंड इस तरह कुछ दिखाएगा। ये देखिए दिखाया है कि रॉन्ग दिखाया है।
कि ये PPO नहीं है। उसके बाद देखिए और एक यहाँ पर है know your pension status. Know your pension status भी आप यहाँ कर सकते हैं। यहाँ से क्या करना है, just issued office name, same चीज़ जहाँ आप रहते हैं वो जिस क्षेत्र में वो किस पीपी मतलब किस ईपीएफ के अंतर्गत आते हैं। यहाँ देखिए अगरतला, एग्जाम्पल के तौर से मैं अगरतला दे रहा हूँ, अगरतला। उसके बाद आपको ये PPO नंबर डाल के गेट स्टेटस पर क्लिक करना है। गेट स्टेटस पर क्लिक करते ही देखिएगा आपके पास सारे डिटेल्स आ जाएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।